अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस्लामियात के नेक्स्ट एमसीक्यू सॉल्व करते हैं। आज का ये लास्ट लेक्चर है फाइव क्लास के इस्लामियात का, तो आप लोग इनको अच्छे से कवर करते रहें जब तक एजुकेटर्स की jobs अनाउंस होती हैं, तो आप लोग इस्लामियात मैथ इनकी प्रैक्टिस करते रहें। मेरी कोशिश यही है कि जब तक एजुकेटर की jobs अनाउंस हो हम ज़्यादा से ज़्यादा सिलेबस कवर कर लें। तो फर्स्ट एम सी क्यूज़ है आज का जो हमारा टॉपिक है फजूल खर्च, सुलह हुदैबिया और किफ़ायत शारी, ये तीन टॉपिक हैं। इन तीन टॉपिक्स में से आज हम करेंगे एम सी क्यूज़। पहला टॉपिक है कि फजूल खर्च इंसान को उकसाते हैं हराम कमाने पर। कंजूसी करने वाला शख्स कहलाता है बखील। कुरान मजीद ने फजूल खर्च को भाई करार दिया है शैतान का। वादा खिलाफ़ी करने वाले की कौन सी इबादत कबूल नहीं होती? वादा खिलाफ़ी करने वाले की फ़र्ज़, नफल और वाजिब तीनों के तीनों क्या कबूल नहीं होते। अगर कोई वादा खिलाफ़ी करे तो हमें क्या करना चाहिए? हमें वादा पूरा करना चाहिए। सुलह हुदैबिया किन लोगों के साथ की गई थी? कुफ़ार मक्का के साथ। इफ़ाए अहद से माशरे में क्या पैदा होता है? अमन और सुकून। अफ़ू से क्या मुराद है? माफ़ कर देना। नेक्स्ट है कि तुम ज़मीन पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। ये क्या है? ये एक हदीस है। हमें किस से हमदर्दी करनी चाहिए? इंसानों, जानवरों और पौधों तीनों के साथ हमें हमदर्दी करनी चाहिए। किफ़ायत शारी के मायने है काफ़ी होना। शार के मायने है तौर तरीके। खाओ पियो फजूल ना करो किस सूरत की आयात है? सूरतुल अराफ। शैतान का भाई कौन है? फजूल खर्च। इस्लामी इस्लामी अख़ुव्वत की बुनियाद है दीन। अख़ुव्वत का मतलब है भाईचारा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शख्स को पहला पहलवान करार दिया है जो तैश के वक्त अपने आप पर काबू रखे, गुस्से के वक्त। फ़तह मक्का के मौके पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार मक्का के साथ क्या सलूक किया था? उन्हें माफ़ कर दिया था। दीन में कोई जबर नहीं, ये क्या है? कुरानी आयात। दीगर मज़ाहिब और अकीदे वालों को इस्लाम की दावत देते वक्त कौन सा असूल अपनाना चाहिए? रवादारी का मतलब और लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाते वक्त रवादारी का असूल अपनाना चाहिए। खालिद बिन वलीद ने किस मुल्क के फ़तह पर फ़तह होने पर ऐलान किया था कि ईसाइयों को मुकम्मल मज़हब की आज़ादी हासिल हो गई? शाम की। किस खलीफा ने एक गैर मुस्लिम भिखारी को भीख मांगते हुए देखा देख कर इसका जज़िया माफ़ कर दिया था? हज़रत उमर ने। नेक्स्ट है कि अहद के मायने है वादा। हदीस के मुताबिक मुनाफिक की एक निशानी होती है वादा खिलाफ़ी। हज़रत अबू जंदाल को किस मुआहदे की वजह से भेजा गया था? मीसाक़ मदीना की वजह से। फिर अहद से आपस में बढ़ती है इत्माद। नेक्स्ट है कि अख़ुव्वत का मतलब है भाईचारा। अख़ुव्वत की बुनियाद है ईमान और इस्लाम पर। अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला ने ईमान वालों को एक दूसरे का करार दिया है भाई, मतलब ईमान वाले आपस में एक दूसरे के क्या हैं? भाई भाई। नेक्स्ट है, हदीस के मुताबिक एक जिस्म की मानंद है मोमिन लोग। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अख़ुव्वत का रिश्ता करार दिया अंसार मुहाजिरीन के दरमियान। चुगलखोर गुनाहों में से एक बड़ा गुनाह है ज़ुबान का। हदीस के मुताबिक चोर दाखिल नहीं होगा जन्नत में। चुगलखोर माशरे में सबब बनता है फसाद का। चुगलखोर को आखिरत के दिन सामना करना पड़ेगा नदामत का। आज का ये हमारा टॉपिक इधर ही एंड हुआ। इंशाअल्लाह ताला कल हम सिक्स क्लास के एमसीक्यू स्टार्ट करेंगे। आप लोग इनको डेली बेसिस पे करते रहें सारे का सारा, ताकि आप लोगों की तैयारी अच्छी हो जाए जब तक एजुकेटर्स की जॉब्स अनाउंसड हों। आप लोग इनके नोट्स बनाते रहें, डेली बेसिस पे करते रहें, पंजाब टेक्स्ट बुक्स को रीड करते रहें। कोई भी पंजाब टेक्स्ट बुक्स उठाएं, बहुत सारी बुक्स हैं फोर्थ से लेकर एट तक की, टेंथ तक की, कोई भी बुक उठाएं उनको रीड करें ताकि आप लोगों के इम्प्रूवमेंट आए, आप लोगों के पास नॉलेज आए। जैसे ही अप्लाई करें तो आप लोगों का टेस्ट भी अच्छा हो।